आज हम लोग जानेंगे Central Statistical Organization के बारे में उसको हम लोग Central Statistical Office भी बोल सकते हैं हम लोग जानेंगे कि वो किस Ministry के अंदर गताता है Government of India में उसका Headquarter कहा है उसका History कैसा है उसका Organization के बारे में हम लोग जानेंगे ठीक है तो Start करते हैं तो Central Statics Office या Central Statics Organization एक Government Agency है मतलब सरकारी Agency है जो कि इंडियन गवर्मेंट के अंदर गता है इंडियन गवर्मेंट में इंडियन गवर्मेंट में Ministry of Statics and Program आते है और उसके अंतरगत जो है Central Statistical Office आता है उसका काम क्या है तो उसका काम है कि अलग-अलग जो स्टैट हम लोग आता है तेखो स्टैट का मतलब होता है जो Information जो हम लोगों के पास आता है जैसे कि Numbers में जैसे माल लेते हैं कि आज हम लो जाता है उसको मलबोते ही Stats स्टैटस ठीक है तो यह जो Statistical Office है उसका मैं काम क्या है तो उसका में काम है जो अलग-अलग भारत में जो अलग-अलग Statistical activities होती है जो अलग-अलग नंबर का खेल होता है उसके बीच में Coordination करना उसमें समन में बठाना ठीक है और उसके बाद ज यह जो statics office है यह एक well equipped graphical unit है मतलब इसको एक graph का खेला होता है जैसे हम लोग को पता हुआ कि stats तो एक graph से होता है ठीक है तो जैसे हम लोग दिखाते हैं नहीं है अलग-अलग office जो है वो एक तरह का बहुत अच्छे से graphical unit होता है ठीक है वो डेली में located है उसका उसका जो office है वो देली में है ठीक है और वो अलग-अलग department जो government of India में आती है उसके बीच में वो statistical data सो करता है ठीक है अब history के बारे में बात करते हैं जो central statistical office है वो दो मई 1951 को cabinet secretariat जो highest decision making body है इंडिया में उसमें यह set किया लिया था ठीक है ताकि government officials को समाझ में आया कि stat हम लोग कहा कहा जा रहा है उसके बारे में वो अच्छा से planning कर सके ठीक है उसके बाद CSO जो है उसका नाम था उस समय CSO मतलब Central Statics Office जो है वी उसका उस समय नाम था Central Statistical Institute मतलब CSI फिर उसका नाम बदल करके रख दिया गया Central Statics Office ठीक है अब Central Statics Office में क्या होता है कौन based है कौन top पर रहता है कौन decision लेता है उसके नीचे कौन रहता है उसके बारे में अगर हम लोग बात करें तो Central Statics Office जो है उसको head करता है एक director general ठीक है एक director general उसको head करता है और director general को assist करने के जो है फ़िखेन पांच एडिस्नल डिरेक्टर जक रोता है टिक है और फोर चार दीप्योटी डिरेक्टर जक नरलiblit Hendon अधार चिविखर साथ स्पेशल टास्क ऑफिशर्स होते हैं 30 डीप्योटी ऑड्रेक्टर होता है और 48 असिस्टें डालब अलग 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 स्टाफ होता है खे जैसे बताएं थे सी एसो जो हो देली में है तो इसमें असमझ गया कि सबसे उपार उता डारेक्टर जैनल फिर उसको मदद करने के लिए पांच एडिस्टे जनल जैनल है चाहर डिपूटिट task officers है 30 deputy directors है और 48 assistant directors है और छोटे-मोटे अलग-अलग staffs होते हैं ठीक है अब हम लोग देते हैं इसका function क्या है तो central statics office जो है उसका main function है कि वो ministry of statics and program implementation मतलब MOS and PI को मदद करता है उसमें वो बताता है कि stats कैसे कैसे है ठीक है और ये इसका काम ये भी है कि वो national account statics को अपना सारा जो उसका data water बना वो जाकर के national accounts statics को जाकर के दे देता है और उसके बाद वो government जो है वो release करता है और इससे जनता उसको देख देख करके समझती है कि कहां कैसे मेरा government काम कर रहा ठीक है जनता का मतलब ये अगर स्टेट लेवल के बात करें तो स्टेट directors of economy and statics होता है ठीक है उसी का में responsibility है कि वो जो domestic product है स्टेट domestic product मतलब जो आपका economy चल रहा है स्टेट में उसके बारे में वो responsible है कि उसके बारे में वह उसके बारे में वो आखड़ा दे है और स्टेट के बारे में वह बता है ठीक हैं अब अगर बात करें UN मैं United Nations भी तो यह देखता है ऐसा ऐसा है आप अपना दिमाग लगा लेज़े ठीक है उसके बाद प्लानिंग कमिशन जो पांच साल का प्लान लगाता था कि यैसे 2002 से 2007 के बीच में हम लोग को इतना डेवलेप्मेंट करना है तो सेंटर स्टैटिक्स ओफिस देगा बता देगा उसको कि देखिए आपको इ इस तरव इनकम कैसा किसका जा रहा है हम लोगों का जंता जो हो कैसे अपना पैसा कमाई को बढ़ा पा रहा है या नहीं बढ़ा पा रहा है तो और भी इसका बहुत अलग-अलग है तो गिनाने में तो बहुत डैब लग जाएगा लेकिन जो important important था वो बता दिये ठीक है और CSO जो है वो यह भी करता है कि industrial statistical wing जो है मतलब वो बताता है कि industry में कैसा कैसा काम हो रहा है मतलब industry जो है उसका उत्पादन उसका production है वो बढ़ रहा है या गिर रहा है उसको कैसा आगे करना चाहिए ठीक है तो वह सब आकड़ा जनने के बाद थोड़ा सा मदद मिल जाता है कि future में हम लोग कैसा करेंगे ठीक है तो सेंटर स्टैक्स ओफिस का importance बहुत ज्यादा है समझ गए सेंटर स्टैक्स ओफिस का यह भी importance है कि वो अपना जब वो अपना सारा stats देता है वो जब वो अपना quantity देता है तो इससे क्या होता है सब को समझ में आता है कि अच्छा यह तो गिर रहा था यह तो उठ रहा था तो इससे हम लोगों को फाइदा होता है जो decision लेते हैं उसको को फाइदा होता है वो देखता है कि हाहां ऐसा करने से ऐसा होगा तो सेंटरी स्ट्रैक्स ओफिस का यह सब भी importance है ठीक है तो हम लोग जान смог состав i peso क्या होता है उसका ऑर कि उससका history के बारे में